तारे सितारे एवं ग्रह नक्षत्र बदलते हैं अपनी चाल और AstroGuru Ji बताते हैं आपकी जन्म राशि का हाल। मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारी हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल दिनांक 27 फरवरी 2020 गुरुवार के दिन का। तो आज के दैनिक राशिफल के अनुसार आज का दिन 12 में से 6 राशि वालों के लिए खास रहेगा। आज इन 6 राशियों में है वृषभ, मिथुन, कन्या, तुला, मकर और मीन राशि वाले लोग। वहीं अन्य 6 राशि वालों को आज दिन भर थोड़ा संभल करके कार्य करना होगा। तो आज फाल्गुन मास शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि है, गुरुवार का दिन है। आज का दिन मान है 11 घंटा 30 मिनट का। आज सूर्योदय होगा प्रातःकाल छह बज के अड़तालीस मिनट पर और सूर्यास्त होगा शाम छह बज के उन्नीस मिनट पर। आज दिन की शुरुआत रेवती नक्षत्र से होगी और आज शुभ एवं शुक्ल नाम के दो शुभ योग रहेंगे। इन शुभ योगों में कोई भी शुभ कार्य करना बहुत ही सफलतादायक होता है। और आज चंद्रमा का संचरण मीन राशि में होगा। आज का सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त अभिजीत मुहूर्त आरंभ होगा दिन के बारह बज के ग्यारह मिनट से आरंभ होकर के तो बारह बज के सत्तावन मिनट तक श्रेष्ठ मुहूर्त रहेगा। इस श्रेष्ठ शुभ मुहूर्त में आप किसी भी शुभ नए व मांगलिक कार्य की शुरुआत कर सकते हैं या किसी भी नई वस्तु की खरीदारी इस समय अवधि में आप कर सकते हैं। यह मुहूर्त बहुत ही श्रेष्ठ होता है। और आज का अशुभ समय दुष्ट मुहूर्त प्रारंभ होगा प्रातःकाल दस बज के उनचालीस मिनट से आरंभ होकर के तो सायंकाल चार बज के एक मिनट तक अशुभ समय रहेगा। इस समय अवधि में आप किसी भी शुभ कार्य की शुरुआत नहीं करें। और आज राहु काल रहेगा दोपहर दो बजे से आरंभ होकर के तो दिन के तीन बज के छब्बीस मिनट तक राहु काल रहेगा। इस दौरान आप किसी भी प्रकार की खरीदारी व किसी प्रकार का लेन देन का काम नहीं करें। किसी को धन, वास्तु आदि उधार में इस समय अवधि में आप नहीं देवें। और आज दिशाशूल रहेगा दक्षिण दिशा में, तो आज के दिन आप दक्षिण दिशा की ओर मुख करके कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ नहीं करें। दक्षिण दिशा की आप यात्रा भी नहीं करें। यदि आपको यात्रा करना अति आवश्यक हो तो आज के दिन आप अपने इष्ट देवता की पूजा आराधना करके अथवा इष्ट देवता के नाम मंत्रों का उच्चारण करके यात्रा आप कर सकते हैं। तो आज जो है गुरुवार का दिन है। आज का दिन देवगुरु बृहस्पति जी को समर्पित है। गुरु की आराधना करने से हमारे अंदर नेतृत्व करने की क्षमता बढ़ती है व ज्ञान की वृद्धि होती है। गुरु ग्रह धर्म व शिक्षा का कारक ग्रह होता है। गुरु ग्रह कमजोर हो जाने से शिक्षा में हमको असफलता मिलती है और धार्मिक कार्यों में आस्था कम हो जाती है। विशेष करके हमारे अंदर ज्ञान की कमी होती है।
तो गुरुवार के दिन नेल कटिंग व शेविंग हमको नहीं करना चाहिए। तो धर्म शास्त्रों में गुरु को जीव कहा गया है। जीव का अर्थ जीवन से होता है, आयु से होता है। तो गुरुवार को नेल कटिंग व शेविंग हमको नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से गुरु ग्रह कमजोर हो जाते हैं, जिससे जीवन शक्ति हमारी दुष्प्रभावित होती है, यानी कि इससे हमारी आयु कम हो जाती है। तो गुरुवार का दिन भगवान लक्ष्मी नारायण जी का विशेष दिन होता है। इस दिन भगवान लक्ष्मी नारायण जी की एक साथ हमको पूजन करना चाहिए, जिससे जीवन में खुशी व सुख समृद्धि बढ़ती रहे। इस दिन लक्ष्मी जी एवं नारायण जी की एक साथ पूजा करने से पति पत्नी में कलह नहीं होता है, साथ ही धन की वृद्धि होती है। और बृहस्पति ग्रह का संबंध विशेष करके पीले रंग से होता है, तो इस दिन पीले रंग के वस्त्र पहनने से जीवन में शुभता आती है। इस दिन विशेष करके हल्दी का विशेष प्रयोग आपको अवश्य ही करना चाहिए। यह प्रयोग बड़ा ही आसान है। इस दिन अपने स्नान करने वाले जल में एक चुटकी हल्दी आपको डाल लेना चाहिए और देवगुरु बृहस्पति का नाम उच्चारण करते हुए स्नान करना चाहिए। स्नान करने के बाद हल्दी या केसर का तिलक लगाना चाहिए तो आपका पूरा दिन मंगलमय होगा, साथ ही आपकी समस्याएं देवगुरु बृहस्पति की कृपा से दूर हो जाएगी। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज जो है पारिवारिक सहयोग प्राप्त होने की संभावना आपके लिए बेहतर रहेगी। पारिवारिक सहयोग से घर, वाहन इत्यादि प्राप्त होने की संभावना आपके लिए ठीक रहेगी। कामकाज के क्षेत्रों में भी पारिवारिक सहयोग आपको मिलता रहेगा। घर परिवार में मधुर संबंध बनाए रखने का प्रयत्न आपको करना चाहिए, इससे आपको खुशी मिलेगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि बेवजह यात्राएं करना आपके लिए ठीक नहीं कहा जा सकता है। जोखिम उठाने वाली प्रवृत्तियों पर भी अंकुश लगाने की आवश्यकता आपके लिए रहेगी। जो लोग विदेश या दूर जाकर पढ़ाई करना चाह रहे हैं, उनको उनकी मेहनत के अनुरूप परिणाम थोड़े से कम मिल पाएंगे, इसलिए आज आपको धैर्यपूर्वक काम करने की आवश्यकता अधिक रहेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आपका जीवन साथी आपको मन ही मन बहुत पसंद करेगा और बहुत खुश करने के तरीके ढूंढेगा, चाहे वह आपकी पसंद का भोजन या वस्त्र आदि हो या घूमने फिरने जाने की इच्छा हो। तो आज जीवन साथी को आपको संतुष्ट करना आपके लिए अति आवश्यक रहेगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें, यदि आपका पैसा कहीं रुका हुआ है तो थोड़े से प्रयत्न करने से उसकी प्राप्ति आपको हो सकेगी। कुल मिलाकर के यह समय आर्थिक मामलों में आपके लिए काफी अनुकूल कहा जा सकता है। आपके काम धंधे में बेहतरी आने के कारण आर्थिक स्थिति आपकी बेहतर हो जाएगी। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज पैर से संबंधित कोई छोटी मोटी समस्याएं आपको परेशान कर सकती है, इसलिए शारीरिक स्वास्थ्य के प्रति सजग रहना आज आपके लिए अति आवश्यक रहेगा।
तो आज आपका भाग्यशाली अंक छह है, शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। तो केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान लक्ष्मी नारायण जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके गंध पुष्प अक्षत के द्वारा लक्ष्मी नारायण भगवान का पूजन कर लेवें, पीले वस्त्र उन्हें अर्पण करें और पीली चने की दाल अर्पण करें, ऋतुफल मिठाई का भोग अर्पण करें, एक श्रीफल लगाकर चढ़ा करके कर्पूर से श्रद्धापूर्वक आरती उतारें और यथाशक्ति लक्ष्मी नारायण भगवान के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है वृषभ। तो वृषभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज जो है माता पिता भाई बंधु सबके साथ विचारधारा एक दूसरे से अच्छी बनी रहेगी तथा किसी भी कामकाज में एक दूसरे के प्रति सहयोग की भावना होने से घर में खुशी का माहौल बनेगा और वैवाहिक मांगलिक कार्य इस समय होने की संभावना आपके लिए अधिक बढ़ सकती है। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। कड़ी मेहनत करने वालों को उत्तम परिणामों की प्राप्ति होगी, लेकिन अध्ययन में लापरवाही कर, करने वालों को रुकावटों का सामना आज करना पड़ सकता है। वर्तमान की कुछ बहुत अच्छी लगने वाली बातें आने वाले कल में बड़े दुख का कारण भी आपके लिए बन सकती है। आर्थिक मामलों में किसी भी प्रकार का जोखिम उठाने से आज आपको बचना चाहिए। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आपके अंतरंग संबंधों में वृद्धि होगी, लेकिन आपको ध्यान रखना होगा यदि आपका प्रिय व्यक्ति किसी बात में आपका विरोध करता है तो उनकी बात को महत्व अवश्य दें, तभी रिश्तों में आपके बराबरी का दर्जा एक दूसरे को आप दे पाएंगे। इससे आपके रिश्तों में काफी मजबूती आएगी। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो कहीं से अचानक कोई बड़ा लाभ होने के योग रहेंगे, लेकिन ऐसा भी हो सकता है इस समय आप कोई बैंक बैलेंस न बना पाएं। इसके पीछे कारण यह रहेगा कि आप कोई संपत्ति खरीद सकते हैं या कहीं जमा पूंजी आप निवेश कर सकते हैं। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें, यदि आप नियमित दिनचर्या का पालन करते हैं, योग ध्यान का विशेष करके आप सहारा लेते हैं तो आपका शारीरिक स्वास्थ्य बेहतर बना रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक एक है, शुभ रंग आपका हरा रंग है। तो हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात पीपल वृक्ष का गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन कर लेवें और पीपल के वृक्ष से एक लाल धागा बांध देवें। पीपल वृक्ष के यहाँ ऋतुफल मिठाई का भोग अर्पण करके यथाशक्ति परिक्रमा कर लेवें और देवगुरु बृहस्पति के नाम मंत्रों का यथाशक्ति उच्चारण करें।
तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मिथुन। तो मिथुन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि घर परिवार में आपसी सामंजस्य बेहतर बना रहेगा। किसी भी कार्य को करने का प्रयास आपके लिए काफी सफलतादायक हो सकता है। आपसी सामंजस्य से घर का विकास अच्छे से हो सकेगा तथा समय के अनुसार अच्छी भाग्य उन्नति आप कर पाएंगे। घरेलू कार्यों में सबकी सहभागिता बनी रहेगी, जिससे आपके मन को संतुष्टि मिलेगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। भाग्य पक्ष जो है कमजोर रहने के कारण समस्याओं को सुलझाने में थोड़ा सा अधिक प्रयत्न भी आज करना पड़ सकता है। बहुत अधिक खर्च या अचानक अधिक धन हानि का योग भी आपके लिए बन सकता है। सोच और निर्णय लेने में तीव्रता आपके रहेगी, अर्थात निर्णय लेने में शीघ्रता करेंगे, जिसका परिणाम आपके लिए उल्टा भी हो सकता है। इसलिए आज जो भी आप निर्णय लें सोच समझ कर, कर लेंगे तो आपके लिए ठीक रहेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज आपकी स्थिति थोड़ी सी बिगड़ सकती है। किसी भी विवाद को बढ़ने से पहले आपको रोक लेना बेहतर होगा, अन्यथा आपके संबंधों में दरार पड़ सकती है। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज जो है आपकी आमदनी में निरंतरता बनी रहेगी। आमदनी के किसी नए स्रोत के मिलने की उम्मीद आप कर सकते हैं। किसी व्यापार या व्यवसाय को शुरू करने में खर्च आपके बढ़ सकते हैं। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो ग्रह योग स्वास्थ्य को लेकर अच्छा संकेत नहीं देते हैं। इस वजह से आपका स्वास्थ्य थोड़ा सा कमजोर रहने की संभावना रहेगी। इसलिए शारीरिक स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान देंगे तो आपके लिए ठीक रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है, शुभ रंग आपका सफेद रंग है। तो सफेद रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान लक्ष्मी नारायण जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जलावें। लक्ष्मी नारायण भगवान को गंगा जल से स्नान करावें, पंचामृत से स्नान करावें। पुनः शुद्ध जल से स्नान करवाने के पश्चात पीले वस्त्र अर्पण करें और चने की दाल अर्पण करें। पीली मिठाई का भोग अर्पण करें। एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें और बैठ करके विष्णु सहस्त्र नाम या विष्णु जी के नाम मंत्रों का यथाशक्ति उच्चारण करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कर्क। तो कर्क राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपको माता तथा भौतिक संसाधनों का सुख सहयोग मिलता रहेगा। सामाजिक मान प्रतिष्ठा में आपके बढ़ोतरी होगी। मित्र और भाई आपका सहयोग प्रदान करेंगे। कन्या संतान का सुख मिलने के योग रहेंगे। घर परिवार के कार्यों में व्यस्तता अधिक हो सकती है। सफलता के लिए जादू टोने जैसे क्षेत्रों में विश्वास आपको नहीं करना चाहिए। आज स्वयं की मेहनत पर विश्वास आपको करना चाहिए तो आपको अच्छी सफलता हासिल होगी।
आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि परिवार की किसी स्त्री से आपके मतभेद उत्पन्न हो सकते हैं अथवा संबंध आपके बिगड़ सकते हैं। परिवार के कुछ लोगों का बर्ताव आपके साथ प्रतिकूल रह सकता है। यहाँ तक कि मित्र और रिश्ते रिश्तेदार जो है अपनी कई बातों से मुकर सकते हैं। अतः परिवार से जुड़े हर मामले में बहुत ही सावधानी से कार्य व्यवहार करने की आवश्यकता आपके लिए रहेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें, आपको चाहिए कि अपनी शादीशुदा जीवन को नई संजीवनी देने के लिए अपने जीवन साथी को किसी रोमांटिक स्थल पर घुमाने के लिए आप ले जाएं, जिससे आपके रिश्तों में नज़दीकियां बढ़ी रहे और आप शादीशुदा जीवन का आनंद ले पाएं। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज धन को लेकर के निरंतरता नहीं बन पाएगी, फिर भी बीच-बीच में अचानक धन लाभ होने की बेहतर संभावना बन सकती है, लेकिन जोखिम उठाने के लिए आज का समय आपके लिए ठीक नहीं रहेगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज आपको अपने स्वास्थ्य पर पुरजोर ध्यान देने की आवश्यकता रहेगी, क्योंकि जरा सी लापरवाही आपके स्वास्थ्य को आज खराब कर सकती है, इसलिए आज स्वास्थ्य का विशेष ख्याल रखें। तो आज आपका भाग्यशाली अंक दो है, शुभ रंग आपका भूरा रंग है। भूरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात लक्ष्मी नारायण भगवान के मंदिर में आटे का शुद्ध घी का दीपक जलावे, लक्ष्मी नारायण भगवान का गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन कर लेवे, पीले पुष्प की माला अर्पण करें, पीली मिठाई और चने की दाल अर्पण करें, एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से श्रद्धा पूर्वक आरती उतारें, यथाशक्ति लक्ष्मी नारायण भगवान के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है सिंह। तो सिंह राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज आपके घर में उत्सव सा माहौल निर्मित हो सकता है। घर परिवार के साथ एक दूसरे के साथ खुशी खुशी जीवन आपका व्यतीत होगा। आपसी सामंजस्य अच्छा होने से घर के कार्यों के साथ साथ बाहर के कामकाज में भी एक दूसरे का सहयोग आपको मिलता रहेगा और माता पिता का आशीर्वाद तथा माता पिता का सहयोग प्राप्त होने की संभावना आपके लिए बेहतर रहेगी, जिससे कार्य क्षेत्र में अच्छा विकास आप कर पाएंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। आर्थिक मामलों में सतर्कता बरतने की विशेष आवश्यकता रहेगी। किसी गंभीर विषय पर जल्दबाजी करने से आपको बचना चाहिए। भाग्य पक्ष थोड़ा सा कमजोर हो सकता है। आज भाग्य के भरोसे कोई काम आपको नहीं करना चाहिए। किसी भी कार्य में सफलता थोड़े संघर्ष के पश्चात आपको मिल पाएगी। इस बात को आपको समझना चाहिए और अधिक प्रयत्न अपना अप जारी रखना चाहिए। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो समय अपेक्षाकृत अनुकूल रहने की संभावना रहेगी।
इस दौरान आपकी दाम्पत्य जीवन में पड़ी हुई धूल छटने लगेगी। रिश्ते धीरे धीरे आपके सामान्य होने लगेंगे। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें, इस समय पूंजी निवेश करने से मनचाहा परिणाम आपको नहीं मिल पाएगा। अतः शीघ्र पैसा कमाने के तरीकों पर अच्छी तरह से सोच विचार करके आपको अमल करना चाहिए। यदि किसी को पैसे आदि आप उधार देते हैं तो उसे प्राप्त करने में कुछ कठिनाइयां आपको हो सकती है। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज पैरों में दर्द या एड़ी में दर्द संबंधित छोटी मोटी परेशानी होने की संभावना अधिक रहेगी, इसलिए शारीरिक स्वास्थ्य का विशेष ख्याल रखना आवश्यक रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है, शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। तो गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में भगवान लक्ष्मी नारायण जी की मूर्ति अथवा तस्वीर को विराजित करके गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान लक्ष्मी नारायण जी को पंचामृत व गंगा जल से स्नान करावें। पीले वस्त्र अर्पण करें, पीले पुष्पों की माला अर्पण करें, पीली मिठाई और ऋतुफल का भोग अर्पण करें और एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें और विष्णु सहस्त्र नाम का भेंट करके पाठ करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कन्या। तो कन्या राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपको आत्मबल का सहयोग मिल पाएगा। शिक्षा प्राप्ति के प्रयास आपके लिए सफलतादायक होंगे। परिश्रम, पराक्रम, साहस, दुस्साहस का प्रभाव बना रहेगा। भाई बहन सहयोग प्रदान करेंगे। माता तथा भौतिक संसाधनों का सहयोग आपको मिल पाएगा। घात, अपघात, आकस्मिक धन लाभ भी होना संभावित रहेगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। यदि शिक्षा के संदर्भ में कोई लुभावना प्रस्ताव आपको मिल रहा है तो यह आपके लिए धोखा भी हो सकता है, अतः इससे आपको सावधान रहने की आवश्यकता रहेगी। किसी उल्टे सीधे पाठ्यक्रम में आपको प्रवेश लेने से बचना चाहिए। आप मानवीय है तो लेकिन थोड़े से आवेगी भी हो सकते हैं। किसी सदस्य की बीमारी की वजह से आप चिंतित ज़्यादा हो सकते हैं अथवा किसी परिजन से नाराजगी होना संभावित रहेगी, इसलिए आज आपको सावधानी व धैर्यपूर्वक कार्य व्यवहार करने की आवश्यकता अधिक रहेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आपके दाम्पत्य जीवन में परेशानियां अधिक हो सकती है। यह वह समय रहेगा कि जब आप दोनों मिलजुल करके अपनी सभी बातों पर ठंडे दिमाग से विचार करें और महत्वपूर्ण बातों को कुछ समय के लिए भविष्य के लिए आपको छोड़ देना उचित रहेगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो स्थिति आपके लिए बेहतर होगी और भागदौड़ आपके लिए रंग लाएगी। व्यापार व्यवसाय में विस्तृत होने की संभावना बनी रहेगी। अगर नौकरी पेशा आप है तो आपकी पदोन्नति होना संभावित रहेगी। नौकरी में हालातों में सुधार होने के योग अधिक रहेंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज आपको अनिद्रा और नेत्र विकार होना संभावित रहेगा, इसलिए शारीरिक स्वास्थ्य का विशेष ख्याल रखें और योग ध्यान को अपने नियमित दिनचर्या में आप प्रयोग करें, तो इससे शारीरिक स्वास्थ्य आपका बेहतर बना रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक आठ है, शुभ रंग आपका सफेद रंग है। सफेद रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान लक्ष्मी नारायण जी के मंदिर में आटे का शुद्ध घी का दीपक जलावें और लक्ष्मी नारायण भगवान का गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन कर लेवें। पीले पुष्प की माला अर्पण करें, तुलसी पत्र अर्पण करें और पीली मिठाई का और पंचमेवा का भोग अर्पण करके एक श्रीफल चढ़ावें। कर, कर्पूर से उनकी आरती उतारें। यथाशक्ति लक्ष्मी नारायण भगवान के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। आप स्वाभिमान और उदारता से काम ले पाएंगे तथा तनाव से दूर रहने का प्रयत्न करेंगे, उसमें सफलता भी आपको मिलेगी। आपको मित्रों का सहयोग भी मिलने के भरपूर योग हैं। दूर के संबंधों का लाभ आपको मिल पाएगा। सार्वजनिक कार्यों से यात्रा होना संभावित रहेगी। यात्रा में धन लाभ के साथ साथ आपको मान सम्मान की भी प्राप्ति के योग रहेंगे। धार्मिक गतिविधियों में भागीदारी आपकी बनी रहेगी, वह आपके लिए काफी लाभप्रद सिद्ध होगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि शिक्षा प्राप्ति के प्रयासों में अधिक प्रयासों के बाद कुछ सफलता के योग बनेंगे। माता और भौतिक संसाधनों के सुख में असंतोष आपके लिए बना रहेगा। किसी स्वजन के बीमार या कर्जदार होने के चलते आपको कुछ खर्चे भी करना पड़ सकते हैं। खर्चे कमाई से अधिक आपके रह सकते हैं। आपको किसी भी तरह की लापरवाही से आज बचने की आवश्यकता रहेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो छोटी-छोटी बातों पर बात का बतंगड़ आपके लिए बन सकता है, आपके लिए विवाद बढ़ सकते हैं। इसलिए छोटी-छोटी बातों को ध्यान में आपको नहीं देना चाहिए। आप और आपके जीवन साथी का स्वास्थ्य भी इस दौरान पीड़ित होने की संभावना अधिक रहेगी, इसलिए दोनों को स्वास्थ्य का ख्याल रखने की अधिक आवश्यकता रहेगी। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो नौकरी पेशा लोगों के लिए समय शुभ रहेगा। उनकी मेहनत और लगन के चलते पदोन्नति के योग प्रबल रहेंगे। आप नए उद्यम शुरू कर पाएंगे। आमदनी में आपके बढ़ोतरी स्पष्ट रूप से प्रतीक्षित रहेगी। मित्रों और हितैषियों से खूब मदद आपको मिल पाएगी। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज आपको विशेष रूप से आरोग्य पाने के लिए शारीरिक स्वास्थ्य का विशेष ख्याल रखना होगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक चार है, शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। तो केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में भगवान लक्ष्मी नारायण जी की प्रतिमा अथवा मूर्ति रख करके उनका गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन कर लेवें और उनको ऋतुफल मिठाई पंचमेवा का भोग अर्पण करें। एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतार देवें और यथाशक्ति लक्ष्मी नारायण भगवान के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है वृश्चिक। वृश्चिक राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि घर, परिवार या जन्म स्थान पर स्थितियां सौहार्दपूर्ण आपके लिए बनी रहेगी। जीवन साथी का सहयोग व प्रभाव बना रहेगा, जिससे सभी कार्यों में सहजता और सरलता बनी रहेगी। और धन संपत्ति के कार्यों में ससुराल एवं जीवन जीवन साथी का विशेष सहयोग मिलने के योग रहेंगे। आज जो है साहस और पराक्रम का प्रभाव भी आपके लिए अच्छा बना रहेगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। यात्राएं बहुत फलदायी आपके लिए नहीं रहेगी, अतः बहुत अनिवार्य यदि नहीं हो तो यात्रा आपको नहीं करना चाहिए। आपको सचेत कर रहा है दिन की शेयर मार्केट में सावधानी से आपको निवेश करना है। शत्रुओं को बहुत ही प्रभावशाली ढंग से दबाने में वैसे आप सक्षम होंगे, लेकिन अपने उच्च अधिकारियों से तनाव व विवाद की स्थिति निर्मित हो सकती है। आज थोड़ी सी सतर्कता बरतने की आवश्यकता आपके लिए ज्यादा रहेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो शनि और सूर्य ग्रह की स्थिति विरोधाभास की स्थिति उत्पन्न कराएगी। इससे आपके दाम्पत्य जीवन में क्लेश की संभावना बढ़ सकती है। आप एक दूसरे को समझ पाने में असमर्थ भी हो सकते हैं। इसलिए आज आपको विशेष करके प्रेम पूर्वक व्यवहार करने की अधिक आवश्यकता रहेगी। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आर्थिक मामलों के लिए यह समय अच्छा प्रतीत हो रहा है। कुछ प्रतिस्पर्धी अड़चने पैदा करने की कोशिश कर सकते हैं, लेकिन आप उन पर नियंत्रण पाने में सक्षम भी रहेंगे। आप अपने लक्ष्य से भ्रमित नहीं होंगे, अपने काम को पूरा करके ही आप आगे बढ़ेंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो सूर्य ग्रह का राशि परिवर्तन होने के कारण आपके लिए स्वास्थ्य की अनुकूलता बढ़ जाएगी। तो आज आपका भाग्यशाली अंक पांच है, शुभ रंग आपका आसमानी रंग है। आसमानी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है।
प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात पीपल के वृक्ष की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन कर लेवें और पीपल के वृक्ष से एक लाल धागा बांध देवें, चने की दाल अर्पण करें और पीली मिठाई का भोग अर्पण करें। यथाशक्ति पीपल के वृक्ष की परिक्रमा कर लेवें और देवगुरु बृहस्पति के नाम मंत्रों का यथाशक्ति बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है धनु। तो धनु राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। आपको दूर के संबंधों से लाभ के योग प्रबल रहेंगे। कार्यों के कारण सम्मान आपका बना रहेगा, आपके सम्मान में बढ़ोतरी होगी। विरोधी पक्ष सक्रिय हो सकते हैं, लेकिन विरोधियों के सारे प्रयास आपके लिए विफल रहेंगे। माता की कृपा तथा भौतिक संसाधनों का सुख और सहयोग आपके लिए सहज बना रहेगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। पारिवारिक जीवन को लेकर मन कुछ अप्रसन्न रह सकता है अथवा किसी परिजन की बीमारी की वजह से चिंता आपकी बढ़ सकती है। जीवन साथी से बहुत अधिक मतभेद बढ़ सकते हैं, अतः प्रयत्न करना चाहिए कि तनाव की वजह आप स्वयं नहीं बने। यात्राएं आपके लिए कष्टकारी होगी, अतः जब तक अनिवार्य नहीं हो यात्रा से आपको बचना चाहिए। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आपका प्रियतम आपको हर तरह से स्पेशल फील करवाएगा। आज मीठी मीठी बातों में समय आपका व्यतीत हो जाएगा। आज दिन आपके लिए अनुकूल ही बना रहेगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें, व्यापार में बदलाव या नौकरी में पदोन्नति की संभावना अधिक बन रही है। आप सम्मान और प्रतिष्ठा प्राप्त कर पाएंगे। इस समय अवधि में आपका अपने प्रति विश्वास आपको लगातार विजय से प्राप्त करवा देगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो स्वास्थ्य आपका थोड़ा सा कमजोर हो सकता है, इसलिए स्वास्थ्य का विशेष ख्याल रखें। विशेष करके आप नियमित दिनचर्या का पालन करें और खान पान पर नियंत्रण बनाए रखें तो आपका शारीरिक स्वास्थ्य बेहतर रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में भगवान लक्ष्मी नारायण जी की प्रतिमा अथवा मूर्ति स्थापित करके गंध पुष्प अक्षत के द्वारा उनकी पूजन कर लेवे और पीली मिठाई का भोग अर्पण करें, चने की दाल अर्पण करें, एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से श्रद्धापूर्वक आरती उतारें और यथाशक्ति विष्णु भगवान के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं।
तर्क, बौद्धिक क्षमता या वक्तव्य का प्रभाव आपका बना रहेगा। बौद्धिक क्षमता या बौद्धिक स्तर के कारण पहचान और मान प्रतिष्ठा के साथ साथ जन्म स्थान पर आदरणीय स्थान आपको मिल पाएगा। भाग्य का सहयोग भी आपको भरपूर मिल पाएगा। साहस और परिश्रम के साथ भाई बहनों से सामंजस्य में कमी के बाद भी सहयोग उनका बना रहेगा, इसलिए आप अच्छा विकास कर पाएंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आप कोशिश करें कि आपके भीतर अहंकार युक्त भावनाएं नहीं पनपें। गुरुजनों और माता-पिता से संबंधों को और बेहतर बनाने की कोशिश आपको करना चाहिए। भाई बहनों से थोड़ा सा मनमुटाव बढ़ सकता है, विशेष करके बड़े भाई से। धन की समस्या हावी रहेगी, भाग्य भी आपका उलझा हुआ हो सकता है, इसलिए आज आपको सतर्कता से कार्य व्यवहार करने की आवश्यकता अधिक रहेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें, यदि आप अपने प्रियतम के प्रति समर्पित हैं तो इस रिलेशन को गंभीरता से आपको लेना चाहिए। आपके जीवन में अब तक के सबसे बढ़िया दिनों में से आज का दिन आपके लिए हो सकता है। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो व्यापार व्यवसाय में लाभ प्राप्ति के प्रबल योग रहेंगे। आपकी आमदनी के स्रोतों में बढ़ोतरी होगी। आप बचत में भी कामयाब रहेंगे। कहीं से अचानक और बहुत अधिक मात्रा में धन आगमन के योग आपके लिए बन सकते हैं। किसी भी अवसर को अपने हाथ से आपको जाने नहीं देना चाहिए। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज का दिन आपको स्वास्थ्य के प्रति सजग रहने की चेतावनी दे रहा है, इसलिए स्वास्थ्य का विशेष ख्याल रखना आज आपके लिए अति आवश्यक रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक सात है, शुभ रंग आपका सफेद रंग है। तो सफेद रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान लक्ष्मी नारायण जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान लक्ष्मी नारायण जी को पंचामृत से स्नान करावें, पुनः गंगा जल से स्नान करावें और पीले वस्त्र अर्पण करें, पीले पुष्पों की माला अर्पण करें, चने की दाल और पीली मिठाई का भोग अर्पण करके एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें और बैठ करके विष्णु सहस्त्रनाम या विष्णु जी के नाम मंत्रों का 108 बार जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपके कार्यों में विलंब होने के योग रहेंगे, लेकिन कार्यों को जिम्मेदारी से निभाने का प्रयत्न आपको करना चाहिए। बौद्धिक क्षमता का लाभ आपको मिल पाएगा। भोग विलास के प्रति रुचि ज्यादा रहेगी। आय में आपके वृद्धि होगी। श्रेष्ठ मित्रों का सहयोग भी मिल पाएगा। विद्यार्थी वर्ग के लिए उपयोगी समय आज का रहने वाला है। आज जो भी आप तैयारी करेंगे उसमें भविष्य में काफी लाभ मिलने के योग रहेंगे।
आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। भौतिक संसाधनों के सहयोग का अभाव थोड़ा सा रह सकता है। अपनी विषय वस्तु पर ध्यान केंद्रित करने में आप कुछ कठिनाई अनुभव कर सकते हैं। आपके लिए बेहतर होगा कि चिंताओं से दूरी बनाए रखें, विशेष करके वाहन चलाते समय। आग और बिजली के उपकरणों से बहुत सावधानी बरतने की आवश्यकता रहेगी, क्योंकि दुर्घटना का योग आपके लिए बन रहा है, इसलिए विशेष सतर्कता आज आपके लिए बनाए रखना अति आवश्यक रहेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें, यदि आप अपने प्रेम में अच्छे नहीं हैं तो अपने प्रियतम को धोखा दे रहे हैं तो उन्हें आपकी सच्चाई पता चल सकती है, जिससे आपका रिश्ता समाप्त हो सकता है। इसलिए विश्वास को कायम रखते हुए अपने रिश्तों को निभाना चाहिए, यह आपके लिए आज ठीक रहेगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें, यदि आपके पास कोई पुराना कर्ज आदि है तो आप उससे छुटकारा पाने में सफल रहेंगे। यात्राओं से जुड़ी नौकरी करने वालों के लिए धन अर्जन करने का श्रेष्ठ समय आज का रहने वाला है। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज शारीरिक स्वास्थ्य का विशेष ख्याल रखना आपके लिए अति आवश्यक रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है, शुभ रंग आपका नारंगी रंग है। तो नारंगी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान लक्ष्मी नारायण जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी के आटे के पांच दीपक जलावें। गंध पुष्प अक्षत के द्वारा श्रद्धा पूर्वक लक्ष्मी नारायण भगवान का पूजन कर लेवें। उन्हें पीली मिठाई और चने की दाल भोग में अर्पण करें। तुलसी पत्र अर्पण करें और पीले पुष्प की माला अर्पण करें। एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें और बैठ करके विष्णु सहस्त्र नाम या लक्ष्मी नारायण भगवान के नाम मंत्रों का यथाशक्ति जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मीन। तो मीन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि बौद्धिक क्षमता का व्यक्तित्व, कार्य व्यवहार एवं आचरण पर अच्छा असर पड़ने वाला है। समय में परिवर्तन का अनुभव आपको हो पाएगा। शिक्षा प्राप्ति से संबंधित कार्यों में आपकी प्रगति हो पाएगी। कुल मिलाकर के भाग्य के सहयोग से आप अच्छा समय व्यतीत कर पाएंगे। विपरीत समय में जीवन साथी का सहयोग आपको मिल पाएगा, जिससे घर परिवार का विकास अच्छे से आप कर पाएंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि यात्रा के कारण आपको अपने परिवारजनों से दूर रहना पड़ सकता है। घर परिवार को लेकर आपको कुछ खर्चे बढ़ सकते हैं। हालांकि आपके ऐसा करने से आपको यश और धन की भी प्राप्ति होती रहेगी। यानी कि कुछ परेशानियां रहने के बावजूद यह समय पारिवारिक मामलों के लिए आपके लिए बेहतर साबित होगा।
आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आप जिनसे अधिक प्रेम करते हैं वह आपके प्रेम के कसीदे पड़ेंगे। आप एक दूसरे के साथ अच्छा समय व्यतीत कर पाएंगे, इससे घर परिवार में अनुकूलता बनी रहेगी। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो कार्य व्यवसाय के लिए यह समय आपके लिए श्रेष्ठ साबित होगा। कुछ व्यावसायिक और अनुभवी व्यक्तियों से मिलकर आप अपनी कार्यशैली को और अधिक सुधार पाएंगे और अच्छे से जीवन में उन्नति कर पाएंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखना आज आपकी प्राथमिकता होना चाहिए। विशेष करके बाहर के खान पान पर थोड़ा सा नियंत्रण आप बनाए रखें और नियमित दिनचर्या का पालन करें तो आपका शारीरिक स्वास्थ्य और भी बेहतर बना रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक 10 है, शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। तो गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान लक्ष्मी नारायण जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके लक्ष्मी नारायण भगवान को गंगा जल से स्नान करावें, पुनः शुद्ध जल व कच्चे दूध से स्नान करावें और शुद्ध जल से स्नान करवाने के पश्चात पीले वस्त्र अर्पण करें, पीले पुष्पों की माला अर्पण करें, पीली मिठाई अर्पण करें और चने की दाल अर्पण करके एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें और बैठ करके विष्णु सहस्त्रनाम या लक्ष्मी नारायण भगवान के नाम मंत्रों का 108 बार जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।